हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारूं की कैसे आप अपने लावा Z61 एंडुड वाइल फोन में आप जो है चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रिशन सेटिंग को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि ओन कैसे कर सकते हैं और ये चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रिशन सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए सेटिंग पेज में आपको जो है नीचे आना है यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा यह साउंट का साउंट पर आपको सेलेक्ट करना है इसके बाद आपको साउंट के इस पेज में नीचे आना है ठीक है आप यह charging sound and vibration setting जो है enable होने के बाद यह setting कैसे गाम करती है यह मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है तो जब भी आप अपने mobile phone के साथ अपने charger को connect करेंगे ना तो आपका phone जो है sound create करेगा यह देखे मैंने charger को यहापे पहले से ले रखाया ठीक है और यहापर जो है मैं enable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके लावज Z61 Android mobile phone में ठीक है अब मैं आपको जो है न यह charging sound and vibration setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में ठीक है इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको जो है अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page में आप आपको सबसे उपर यह search setting का option मिलेगा इसे आपको select करना है अब यहाँ पर आपको search बार में type करना है charging sound and vibration ठीक है इस तरीके से तो आपको जो है न नीचे की side यह charging sound and vibration का option शो हो जाएगा तो इसे आपको select कर लेना है ठीक है select कर लेंगे तो इससे होगा क्या आपका mobile phone आपको